हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग यूज ऑफ प्रीपोजिशंस के अंतर्गत कुछ खास हिंदी सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। क्या तुम दोपहर में मेरे साथ तैरने के लिए जाना चाहोगे? तो इस तरीके के सेंटेंस को वुड you like to से शुरू किया जाता है। तो यहाँ पर लिखेंगे would you like to go, क्या तुम जाना चाहोगे, would you like to go. उसके बाद है मेरे साथ, विद मी, तैरने के लिए फॉर स्विमिंग भी लिख सकते हैं और फॉर अ स्विम भी लिख सकते हैं, फॉर अ स्विम। इसी तरह फॉर अ वॉक भी होता है, यानी कि यहाँ पर स्विम नाउन की तरह यूज हुआ है और आप वर्ब के रूप में लिखेंगे तो फॉर स्विमिंग भी लिख सकते हैं। दोपहर में, इन द आफ्टरनून। तो दोस्तों याद रखेंगे यहाँ पर आपको इन यूज करना है, इन द आफ्टरनून होता है। यहाँ पर तैरने के लिए है तो यहाँ पर आप फॉर यूज कर सकते हैं और मेरे साथ यानी कि विद मी। स्विमिंग पूल हमारे घर से थोड़ी दूर है, लेकिन हम लोग वहाँ कार से जा रहे होंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे the swimming pool is a bit far, हमारे घर से, फ्रॉम our home, लेकिन हम लोग वहाँ कार से जा रहे होंगे। तो इसे फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस में लिखेंगे, but we will be going there by bus. यहाँ पर आप शैल बी का भी यूज कर सकते हैं। The swimming pool is a bit far from our home, यहाँ पर आप हाउस का भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर घर से है तो से के लिए फ्रॉम यूज करेंगे और किसी भी साधन से जब हम जाते हैं तो बाय का यूज करते हैं। The swimming pool is a bit far from our house but we will be going there by bus. बच्चा अपने पिताजी के पीछे खुशी से चिल्लाते हुए दौड़ा। दोस्तों जब हम किन्हीं के पीछे पीछे चलते हैं या पीछा करते हैं तो आफ्टर का यूज करते हैं। बच्चा अपने पिताजी के पीछे खुशी से चिल्लाते हुए दौड़ा, तो यहाँ पर लिखेंगे the child ran after his father. खुशी से चिल्लाते हुए, shouting with joy. The child ran after his father shouting with joy. तो यहाँ पर आफ्टर यूज करेंगे और यहाँ पर होगा खुशी से, यानी कि शाउटिंग विद जॉय, यहाँ पर विद यूज करेंगे। किसी ने वक्ता पर एक पत्थर फेंक दिया, यह उसे सिर पर लगी, खून की बूंदें गाल तक टपक आया। तो किसी ने वक्ता पर एक पत्थर फेंक दिया, यहाँ पर लिखेंगे समवन और फेंक दिया है यानी कि सिंपल पास्ट टेंस में, तो थ्रू यूज करेंगे, यानी कि थ्रो थ्रू थ्रॉन, तो यहाँ पर थ्रू होगा। समवन थ्रू अ स्टोन, वक्ता पर, एट द स्पीकर, तो यहाँ पर दिशा दिखाने के लिए एट यूज करेंगे। यह उसे सिर पर लगी, it hit on his head, यहाँ पर ऑन यूज करेंगे। खून की बूंदें गाल तक टपक आया, the drops of blood trickled down the cheek. The drops of blood trickled down the cheek, तो यहाँ पर डाउन यूज करेंगे, यानी कि धीरे धीरे नीचे की तरफ आया। Someone threw a stone at the speaker, it hit on his head, the drops of blood trickled down the cheek. बच्चा ने दीवार से एक सीढ़ी लगाया और छत पर चढ़ गया। तो दीवार से यानी किसी चीज़ के सहारे आप जब कोई चीज़ खड़ा करते हैं तो वहाँ पर अगेंस्ट यूज होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे the child placed a ladder against the wall and climbed. छत पर चढ़ गया, तो वह छत पर चढ़ा और गति में भी था, तो ऑन टू का यूज करेंगे, ऑन टू द रूफ।
जैसे इनटू होता है उसी प्रकार ऑन टू भी होता है, लेकिन ऑन टू में किसी चीज़ के अंदर नहीं रहते हैं बल्कि ऊपर रहते हैं। The child placed a ladder against the wall and climbed on to the roof. और दोस्तों अगेंस्ट का यूज आमने सामने के लिए भी होता है। मान लीजिए कि ए के सामने बी लिखो तो राइट बी अगेंस्ट ए, इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं। इन उम्मीदवारों को इंटरव्यू के लिए एक एक करके भेज दो। तो यहाँ पर लिखेंगे send these candidates for interview एक एक करके, वन बाय वन। तो यहाँ पर के लिए है फॉर यूज करेंगे और एक एक करके वन बाय वन, तो यहाँ पर बाय यूज करेंगे। ये नियमें आपके लिए नहीं है, आप 18 वर्ष के ऊपर हैं, आप कर सकते हैं जो आपको पसंद है। तो यहाँ पर लिखेंगे ये नियमें, these regulations are not for you. आप 18 वर्ष के ऊपर हैं, you are above 18, आप कर सकते हैं जो आपको पसंद है। And can do whatever you like. These regulations are not for you, तो यहाँ पर फॉर यूज करेंगे आपके लिए। You are above 18, 18 वर्ष से ऊपर, तो यहाँ पर एबव यूज करेंगे। And can do whatever you like. मुझे ऐसा लगा था कि मैंने किताबें लौटा दी थी जो मैंने तुमसे उधार ली थी। तो यहाँ पर है मुझे ऐसा लगा था, यानी कि पहले से ही दिमाग में बैठ जाना कि मैंने ये काम कर दिया था लेकिन आपने किया नहीं। तो इसे आप English में लिखेंगे I was under the impression, under the impression that मैंने किताबें लौटा दी थी, I had returned the books जो मैंने तुमसे उधार ली थी, which I had borrowed from you. I was under the impression that I had returned the books which I had borrowed from you. तो यहाँ पर कौन कौन सा प्रीपोजिशन यूज हुआ है? अंडर द इम्प्रेशन, और यहाँ पर फ्रॉम यानी कि तुमसे, तो फ्रॉम यू। मैंने उससे फ़ोन पर लगभग दो मिनटों तक बातें की। उसने कहा कि वह जल्दी में था क्योंकि उसका डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट था। मैंने उससे फ़ोन पर लगभग दो मिनटों तक बातें की। I, I talked to him on phone लगभग दो मिनटों तक, फॉर अबाउट टू मिनट्स। यहाँ पर अबाउट लगभग के लिए यूज हुआ है और दो मिनटों तक, तक के लिए यहाँ पर फोर यूज हुआ है और उससे बातें की यहाँ पर टू यूज करेंगे, फ़ोन पर यहाँ पर ऑन यूज करेंगे। उसने कहा कि वह जल्दी में था। He said that he was in a hurry. तो वह जल्दी में था तो यहाँ पर इन यूज करेंगे क्योंकि उसका डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट था। Because he had an appointment with the doctor. तो यहाँ पर अपॉइंटमेंट के बाद विद लिखेंगे। I talked to him on phone for about two minutes. He said that he was in a hurry because he had an appointment with the doctor. कुत्ता दीवार से कूदा, सड़क पर दौड़ा और एक पेड़ के पास चला गया। The dog jumped off the wall. यहाँ पर आप फ्रोम का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ऑफ ही बेटर रहेगा। The dog jumped off the wall, सड़क पर दौड़ा, रेन ऑन द रोड और एक पेड़ के पास चला गया। And went to a tree, और पेड़ की तरफ चला गया तो टूवर्ड्स यूज होता, लेकिन यहाँ पर टू ही बेटर रहेगा।
The dog jumped off the wall, तो यहाँ पर ऑफ यूज करेंगे। रेन ऑन द रोड, सड़क पर, पर के लिए ऑन यूज करेंगे। And went to a tree, और यहाँ पर टू यूज करेंगे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आप यदि इसी तरह से प्रैक्टिस करेंगे तो एक दिन आप यूज ऑफ प्रीपोजिशंस पर मास्टरी हासिल कर लेंगे और आपसे जल्दी मिस्टेक नहीं होगी। तो यह नाइनटीन्थ वीडियो है प्रीपोजिशंस पर, आप लोग इसके पहले वाले वीडियोज को ज़रूर देखेंगे। आपको एंड स्क्रीन के रूप में एक प्लेलिस्ट नज़र आ रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए और उसमें जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को ज़रूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day, enjoy yourself.